नमस्कार, Puspa's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं Egg sarso curry की रेसिपी लाई हूँ आप सभी के लिए। इसमें मैंने छः अंडे को अच्छे से उबाल लिया है। उबाल कर उसका छिलका जो है वो निकाल दिया है। अब अंडे को बीच में से काट रही हूँ। ऐसे करके काट लेना है। फिर अंडे को हम लोग फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए दूसरी साइड में मैंने कढ़ाई बिठा दिया है। उस पर मैंने 70 एम एल सरसों के ऑयल दे दिया है और उसको पहले अच्छे से गर्म होने दूंगी। फिर उसमें एक चौथाई चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करके मिक्स कर लूँगी। इससे अंडे में कलर आ जाते हैं अच्छे से और टेस्ट भी बढ़िया आता है। अब एक एक करके अंडा दे दूँगी। देने के बाद इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। यहाँ पर मैंने जो सरसों का ऑयल इस्तेमाल किया है उसमें कुछ झाग था जिसके वजह से ये ऐसे दिख रहा है। अब अंडे को एक साइड से अच्छे से फ्राई हो गया है, दूसरे साइड से मैं फ्राई कर लूँगी। इसलिए एक एक करके आराम से अंडे को उलट देना है। दोनों साइड से जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए तब इसको निकाल लेना है और इसका जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो फेंकना नहीं है। उस, उसी ऑयल में हम लोग जो सब्जी है वो बनाएंगे। देख ही सकते हैं दोनों साइड से ब्राउनिश कलर आने तक इसको फ्राई कर लेना है। अब उसी ऑयल में 70 ग्राम के आसपास प्याज को ऐड कर दूंगी। उसको लंबाई में मैंने काट के रखी थी। पाँच मिनट होने के बाद उसमें मैं 100 ग्राम टोमेटो ऐड कर दूंगी। उसको भी मैंने लंबाई में काट के रखे थे। अब नमक जितना रिक्वायर्ड है उसी के अनुसार नमक दे दूंगी। देने के बाद अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब इसमें कुछ पाउडर ऐड करूँगी, जैसे कि एक टेबलस्पून जीरा पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर और आधा टेबलस्पून काली मिर्च को पेस्ट करके रखी थी वो आधा चम्मच ऐड कर दूंगी। देने के बाद यहाँ पर हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर दे दूंगी, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर दे दूंगी कलर के लिए और ग्रीन चिली दे दूंगी एक टेबलस्पून। उसको देने के बाद अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तीखा आप अपने हिसाब से दीजिए। मैं यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च इस्तेमाल कर रही हूँ सिर्फ कलर के लिए, आप चाहे तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें मैं सरसों पेस्ट करके रखी थी, दो टेबलस्पून सरसों, एक टेबलस्पून ब्लैक सरसों और एक टेबलस्पून वाइट सरसों, दोनों को अच्छे से मिक्स करके पेस्ट कर ली हूँ। जब ये पेस्ट करें तब उसमें थोड़ा सा नमक इस्तेमाल कीजिए। अब जिस बर्तन में था उसको धोकर मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी। देने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद दो तीन मिनट इसको पका लेना है। अब इसमें मैं पानी ऐड करूंगी 200 एम एल के आसपास। पानी ऐड करने के बाद इसको ढककर उबाल आने तक पका लूँगी। गैस का जो फ्लेम है वो हाई रहेगा।
अब इसको पाँच मिनट के लिए पका लूँगी। आप देख ही सकते हैं कितने बढ़िया से उबाल आ गया है। अब इसको मैं, अब इसमें मैं अंडे को एक एक करके दे दूँगी। जब आप अंडे दें तो ध्यान रखिएगा ताकि अंडा टूट भी ना जाए। अब इसमें अंडा देने के बाद दो से तीन मिनट में इसको पका लूँगी। फिर से ढककर दो से तीन मिनट हाई फ्लेम में इसको पका लेना है। पका लेने के बाद धनिया पत्ता मैंने यहाँ पर चॉपिंग करके रखी थी, उसको ऐड कर दूँगी। ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करके इसको मैं सर्व करूँगी। आप लोग भी बनाइए, बनाकर खाइए और आपका अनुभव Puspa's Kitchen में ज़रूर शेयर कीजिए। ऐसे और भी वीडियोस के लिए मुझे सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मैं बहुत ही आराम से इसको निकाल लूँगी और एक प्लेट में इसको सर्व कर दूँगी। ये बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और राइस के साथ खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है, इसलिए आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए इसे।